हाई गाईज नमस्कार आज मैं जा रहा हूं चप्रा के चिल्डेन पार्क जो यहां से दो किलिमेटर के असपास है तो मैं जा रहा हूं और मैं अकिला गूँ ऐसा तो हो नहीं सकता है आपको भी घुमाते हैं देखते हैं क्या हालत है पर चलिए तुमस्कार दोस्तों मैं हूँ अमिट और स्वागत था आपका ट्रफलर इसान में आज हम है चप्रा में और चप्रा में भी हम बहुत ही खास जगह पे हैं इसका नाम है शिल्डेन पार्क यह पार्क के फिक्त आमने आप देख रहे हैं यह तालाब चप्रा का यह मेरे समझ से एक मात पार्क है जिसमें बच्चों के लिए कुछ खेलने की जगह बनाई गई है तो आईए इसे घुमते हैं और शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो लेकिन अगर आप चैनल पे नही यह मेरे पीश्या पे तलाब देख सकते हैं और यह तलाब पे जो पठी बनी हुई है इस पे रोज सुबा साम लोग जाविन करने आते हैं बड़े बुजूद लोग भी आते हैं और जवान भी आते हैं बच्चे इसका तो पार्क ही है तो तो ते इसने कहना ही क्या है और यह बगल में मेरे पीचे और स्लाइडर आते हैं उसकी स्थितू कुछ अच्छी है और यह सामने यह में गेट है जो अभी कोविश वजा से बढ़ा है जब से थोल देना चाहिए तो नहीं लगता है कोविट है यह बाती है वैसे बहुत बड़ा पार्क तो नहीं है यह जीतना भी है यहां के लिए उतना है यह चाहिए लेकिन पिर भी कि जो है वो तो आपके साल September हैं जो भी इंतिया में लोग है उनको ध्यां देना साओए इसे देखने के लिए तो पार्क है लेकिन फिरी अभी ये पार्क में होने जो बाट हो कियो फोटा नहीं है। वहां आप देख सकते हैं कुछ बच्चे खेल रहे हैं हला किुछ लेकिन तीर भी जो भी है पार्क कहराने लाई है। नहीं हला कि हमारा बस्टवान इसी में भीता आए इसलिए आम इसे पार्क खाह रहे हैं। पीछे आप देख सकते हैं नौजवान है जो क्रिकेट कानांद ले रहे हैं हलां कि इतनी खड़ाब जगा भी नहीं है जो भी अच्छी है लेकिन आज कल जो पार्क बन रहे हैं तो पामले में क्या कहा जाए जो पार्क कहलाने लायक आज जो जगा बन रहे हैं उसके अनुसार तो यह पार्क नहीं लगता है ऐसे कुछ फुला जगा है जिसमें लोग छिल करने आते हैं अच्छी बात है सहर वालों के लिए बाकी देखिए मैंने आपको कहा था कुछ लोग जोगिंग करते हैं तो यह जोगिंग कर रहे हैं यहां क्रिकेट हो रही है सारों तरफ के व्य सब्सक्राइब करना पड़ेगा अगर यहां तक आपने इस वीडियो को देख लिया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे वीडियो को लाइक कर दीजे और वो घंटे वाला जो बटन है बार-बार बोलता हूं उसको दबा के रखिए वीडियो आती रहती है आप अगले वीडियो में अब तक के लिए धन्यवाद